Hello friends, welcome back to our channel. In today's video I will show you how to solve heating problem. दोस्तों, ज़्यादातर समय कैमरा चलाने से, गेम खेलते समय, हेवी टास्किंग करते समय फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। अगर नॉर्मल कोई काम करने से भी फ़ोन गर्म हो रहा है तो ये बहुत बड़ा समस्या है। दोस्तों, गर्मियों के टाइम में अगर आप थोड़ी देर के लिए भी अपना फ़ोन को इस्तेमाल करेंगे तो वो गर्म हो जाएगा। ऐसा हर किसी के साथ होता है। लेकिन दोस्तों, फ़ोन के अंदर कुछ हिडन सेटिंग्स होते हैं जिन्हें ऑफ करने से फ़ोन कभी भी गर्म नहीं होगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे सेटिंग्स दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। Number 1, background usage. RAM storage को जितना हो सके खाली रखने की कोशिश कीजिए। बैकग्राउंड में एक से ज़्यादा एप्लीकेशन को खुला ना रखें। रिसेंट ऐप लिस्ट ओपन करके टाइम टू टाइम क्लोज करते रहिए, इससे रैम मेमोरी फ्री होता है। दोस्तों, ऐसे कई सारे एप्लीकेशन हैं जो बैकग्राउंड में अपने आप चालू हो जाते हैं, जिसके वजह से प्रोसेसर के ऊपर प्रेशर पड़ता है और फ़ोन गर्म हो जाता है। दोस्तों, इसे रोकने के लिए सेटिंग्स में जाइए, नेक्स्ट अबाउट फ़ोन। अब OS version के ऊपर 7 टाइम टैप करना है। इसके बाद डेवलपर मोड एक्टिवेट हो जाएगा। अब बैक आइए, यहाँ सर्च बार पे फाइंड करना है डेवलपर ऑप्शन। इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करते ही सीधा डेवलपर सेटिंग्स पर चले जाएंगे। डेवलपर मोड ओपन करने के बाद स्क्रॉल करते हुए एकदम नीचे नीचे आइए। इसके बाद एक सेटिंग्स देखने को मिलेगा, background process limit. By default standard set रहते हैं, मतलब आपको बिना बातें बैकग्राउंड में अनलिमिटेड एप्लीकेशन रन कर सकते हैं। इसे चेंज करके 2 प्रोसेस सेट कीजिए, मतलब बैकग्राउंड में एक साथ मैक्सिमम 2 एप्लीकेशन ही चलेगा। दोस्तों, कोई भी फालतू की ऐप इंस्टॉल ना रखें। अगर ऐसा कोई ऐप इंस्टॉल किया हुआ है जिसे आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, उसे तुरंत अनइंस्टॉल कर दीजिए। इससे आपका इंटरनल स्टोरेज भी फ्री होगा और फ़ोन गर्म नहीं होगा। Number 2, phone update. कई बार फ़ोन अपडेट करने के बाद हीटिंग प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। अगर आपने हाल ही में अपना फ़ोन अपडेट किया है और तब से फ़ोन गर्म हो रहा है तो हो सकते हैं कि ये अपडेट की वजह से हुआ होगा। दोस्तों, चिंता ना करें, नेक्स्ट जो अपडेट आएगा उसमें आपका प्रॉब्लम जरूर सॉल्व हो जाएगा। Number 3, network settings. दोस्तों, अननेसेसरी वाईफाई, मोबाइल इंटरनेट, Bluetooth और हॉटस्पॉट को ऑन ना रखें। जब ज़रूरत होगा इसे ऑन करें, फिर ऑफ कर दीजिए। Number 4, brightness settings. Mobile में डिस्प्ले ब्राइटनेस को जितना हो सके कम रखिए। ब्राइटनेस फुल करके अगर आप मोबाइल को लगातार यूज़ करेंगे तो आपका फ़ोन ओवर हीट हो जाएगा। यहाँ सेटिंग्स में जाइए, इसके बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करेंगे। यहाँ से ब्राइटनेस को जितना हो सके कम कर दीजिए और ऑटो ब्राइटनेस को ऑफ रखिए। आप चाहे तो डार्क मोड को भी ऑन कर सकते हैं, इससे आपका बैटरी बैकअप बढ़ जाएगा।
Number 5, location. Phone गर्म होने के पीछे लोकेशन का महत्वपूर्ण भूमिका है। फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके नीचे की ओर जाइए, इसके बाद लोकेशन में जाना है। दोस्तों, जब लोकेशन सर्विस ऑन होता है तब बैकग्राउंड में कुछ कुछ एप्लीकेशन आपका लोकेशन ट्रैक करेगा, जिसके वजह से फ़ोन ओवरहीट होता है। अगर आपको लोकेशन सर्विस की ज़रूरत नहीं है तो उसे ऑफ करके रखिए। इसके बाद लोकेशन सर्विस में जाइए। दोस्तों, लोकेशन एक्सेस ऑफ किया हुआ है, लेकिन लोकेशन सर्विस के अंदर दो सेटिंग्स अभी तक ऑफ नहीं हुआ है। यहाँ वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग को ऑफ कर दीजिए। Number 6, phone charging. दोस्तों, फ़ोन चार्जिंग करते समय कभी भी गेम प्ले, हेवी टास्किंग या कैमरा ना चलाएं। आजकल फास्ट चार्जिंग की वजह से बैटरी थोड़ा गर्म होगा, ये कॉमन चीज़ है। अगर आप उसी दौरान गेम प्ले कर रहे हैं, फ़ोन पे बात कर रहे हैं या कोई वीडियो देख रहे हो तो अभी के अभी सब कुछ बंद करके मोबाइल को चार्ज होने दीजिए, नहीं तो फ़ोन ब्लास्ट हो सकते हैं। अगर डिवाइस बहुत गर्म हो गया है तो चार्जर से भी तुरंत डिस्कनेक्ट करके कुछ समय के लिए फ़ोन को स्विच ऑफ करके रख सकते हैं। Number 7, remove back cover. भले हम फ़ोन को सेफ रखने के लिए बैक कवर लगाते हैं, लेकिन इसके वजह से भी फ़ोन गर्म होता है। गेम खेलते समय या चार्जिंग करते समय अगर आपका फ़ोन ओवरहीट हो जाए तो बैक कवर को कुछ समय के लिए खोल दीजिए, इससे आपका फ़ोन बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। Number 8, factory reset. अगर वीडियो में बताया गया सभी प्रोसेस फॉलो करने के बाद भी आपका फ़ोन गर्म हो रहा है तो आप एक बार फैक्ट्री रीसेट करके देखिए। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ अगले कुछ महीनों तक आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा। आप फ़ोन सेटिंग्स ओपन करके यहाँ फाइंड करना है फैक्ट्री, इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करते ही सीधा फ़ोन रीसेट ऑप्शन पर चले जाएंगे। फैक्ट्री रीसेट करने से पहले मैं आपको बता दूं, फ़ोन के अंदर जितने सारे photo, video, important data store है उन सभी डेटा का बैकअप ले लीजिए या पेन ड्राइव में ट्रांसफ़र कर लेना, क्योंकि रीसेट करने के बाद सारे डेटा परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। इसके बाद इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल देंगे, फिर फैक्ट्री रीसेट पर क्लिक करेंगे। यहाँ 10 सेकंड का टाइमर खत्म होते ही नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद ओके पर क्लिक करते ही डिवाइस रीसेट होना शुरू हो जाएगा। फैक्ट्री रीसेट करने से पहले की तरह फ़ोन नया जैसा बन जाएगा और आपका फ़ोन कुछ महीनों तक बिल्कुल गर्म नहीं होगा, एकदम मक्खन की तरह चलेगा। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।